नमस्कार, स्वागत है आपका Money Magic पे। video में बात करेंगे HDFC BANK के क्वार्टर फोर की अर्निंग के बारे में, जानेंगे कंपनी की टोटल इनकम क्या रही, नेट प्रॉफिट कितना था और पिछले क्वार्टर में कितना था, और यहाँ पे कंपनी की ईयर टू ईयर परफॉर्मेंस कैसी रही है। तो वीडियो काफ़ी छोटा और इंपॉर्टेंट है, आप अंत तक जरूर देखें। तो सबसे पहले अगर हम बात करें टोटल इनकम जो इस क्वार्टर में कंपनी को हुई है वो है लगभग चौवालीस हज़ार करोड़ के आसपास, आप देख सकते हैं इनकम हुई है। पिछले क्वार्टर में भी अगर आप देखोगे तो लगभग तैंतालीस हज़ार तीन सौ चौंसठ करोड़, यानी कि एक परसेंट, एक पॉइंट सैंतीस परसेंट की यहाँ पे मामूली सी बढ़त आपको टोटल इनकम में देखने को मिली है। वहीं बात करें प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट अब की बार कंपनी का दस हज़ार चार सौ तैंतालीस करोड़ और पिछले क्वार्टर में था दोस्तों ये दस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे करोड़, यानी कि डेढ़ परसेंट की मामूली नेट प्रॉफिट में गिरावट। ईपीएस भी यहाँ पे अब की बार थोड़ा सा कम हुआ है, 18.7 है जो पिछली बार 19 था, तो ईपीएस में भी हल्की सी गिरावट। तो यहाँ पे कंपनी के जो रिजल्ट है वो काफ़ी सही रहे हैं प्रीवियस क्वार्टर की तुलना में। थोड़ी बहुत यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर वेरिएशन होता रहता है, जो कोई बड़ा इश्यू नहीं है। तो पिछले क्वार्टर की तुलना में शानदार रिजल्ट। अब बात करें प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर की और इस साल के इस क्वार्टर फोर की, तो इस क्वार्टर फोर में लगभग चौवालीस हज़ार करोड़ का टोटल इनकम है। पिछली बार आप देखोगे तो इकतालीस हज़ार करोड़ का, यानी कि अब की बार लगभग तीन हज़ार करोड़ का कंपनी को ज़्यादा यहाँ पे फ़ायदा हुआ है तो टोटल इनकम में। और इसकी अगर आप तेज़ी देखोगे लगभग साढ़े सात परसेंट की टोटल इनकम में तेज़ी। प्रॉफिट जहां अब की बार दस हज़ार चार सौ तैंतालीस करोड़ है, पिछली बार आठ हज़ार चार सौ तैंतीस करोड़ था, यानी कि इसके अंदर भी लगभग चौबीस परसेंट की तेज़ी आपको प्रॉफिट में देखने को मिली है प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर की तुलना में। ईपीएस अब की बार 18.7 है, पिछली बार 15.2 था, तो ईपीएस में भी 23 परसेंटेज की आपको ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला है। तो ये भी एक हम कह सकते हैं कि पिछले क्वार्टर फोर की तुलना में काफ़ी शानदार रिजल्ट है कंपनी का। अब बात करें ईयर टू ईयर कंपेरिजन, तो ईयर टू ईयर कंपैरिजन अगर आप देखोगे कंपनी का, तो अब की बार जो टोटल कंपनी ने कमाए हैं वो कमाए एक लाख सड़सठ हज़ार छः सौ पचानवे करोड़ और जस्ट पिछले फाइनेंशियल ईयर में कमाए थे एक लाख पचपन हज़ार आठ सौ पिचासी करोड़, यानी कि साढ़े सात परसेंट की टोटल इनकम यहाँ बढ़ी है। प्रॉफिट अगर आप देखोगे अड़तीस हज़ार बावन करोड़ का हुआ है, पिछली बार इकतीस हज़ार आठ सौ तैंतीस करोड़ का, यानी कि 19.54% की यहाँ पे प्रॉफिट के अंदर आपको बढ़ोतरी देखने को मिली है। ईपीएस अगर आप देखोगे अब की बार 68.3 का है, पिछली बार 57.6 का था, तो ईपीएस कंपनी का 18.58% की दर से यहाँ पे बढ़ा है। तो यहाँ पर भी कंपनी का रिजल्ट है वो काफ़ी शानदार रहा है। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे कंपनी का काफ़ी शानदार रिजल्ट रहा है, चाहे बात करें quarter to quarter, quarter to previous year same quarter और ईयर टू ईयर बेसिस पे कंपनी ने अच्छा रिजल्ट दिया और इसका डायरेक्ट इंपैक्ट आने वाले टाइम में आपको कंपनी के शेयर प्राइस पे पड़ता हुआ दिख सकता है। तो आप इस स्टॉक को फॉलो कर सकते हैं। Thank you, keep supporting.